पद्धतियों आपी छे, एमा आपने जो ये तो प्रकृतिवाद जे सिक्ष्ण पद्धतियों आपी छे, ए सिक्ष्ण पद्धतियों मा क्रिया द्वारा सिक्षन, अनुबव द्वारा सिक्षन, खेलकुद द्वारा सिक्षन, एल्ले के रमत गमत द्वारा सिक्षन, आप प्रक्रूतीवादियो निसकरीय और अभ्यास पदधतियों अभ्यास पद्धतियों की परपनथ निसक्षिन सिक्षनिक सिद्धांत सिक्षन पद्धतियों आपने आपी छे आने आ जे सिक्षन पद्धतियों जे छे ए सिद्धांत आधारी छे कि जे मनविग्णान ने केंद्र मा राखे छे बाड विकास ने केंद्र मा राखे छे अने इमा पहली जे वात आवे छे क्रिया द्वारा सिक्षन, learning by education, अनुबह द्वारा सिक्षन, experience by education, त्यार बाद खेल द्वारा सिक्षन, त्यार बाद आब दज्य सिद्धान्तों छे, ए सिद्धान्तों ना आधारे, आपने जे पधतियों आपवामा आवी छे, ए पधतियों मा ग्नानार्जन माटे पुस्तकों ए अनुमनुवे ग्नान सिद्धान्तों ना आधारे, एमने जुदा जुदा पधतियों आपने आपी छे, ए जे पधतियों छे, तेमाँ छे निरिक्षन पधति, एक छे observation method, बीजी छे, खेल कुद पधति, रमत गमत पधति, त्रीजी छे, तेचे हुरिस्टिक पधति, पची छे, डाल्टन पधति तथा आगर्टनी पधति छे, मैडम मोंटे सरी ए आपेली मोंटे सरी पधति, आम बाड़कना रचनात्मक कारियों अने बाड़के आत्म निरिक्षन करी शके, आत्म सिक्षन प्राप्त करी शके, एवी पधतियों आपवानी वाद, अहिया आपने प्रकृतिवादियों करी प्रकृतिवादी सिक्षन व्यवस्तामा सिक्षन आगर आपने वाद करवानी चे ते छे प्रकृतिवादी औने सिक्षक मा प्रकृतिवादी यो ए सिक्षन मा सिक्षकनु स्थान ए गोण गणे चे औने अध्यतानु स्थान ए मुख्य गणे चे सिक्षन बाबते एउं कहे छे, कि सिक्षन मां शिक्षक ने भूमी का छे एक गवण होवी जोई करनके प्रकृती च सर्वस्रेस्ट सिक्षिक का छे, एउं आपने प्रकृती वादियों कहे छे कारण के वर्गखंड मा बनावनार जे सिख्षक छे ए समाज मा थी आवे छे अने समाज मा थी ज्यारे सिख्षक आवतो होई त्यारे समाज ना जे दूसित वातरों मा थी ए सिख्षक आवतो होई छे अने ए जे दूसित वातरों मा थी ज्यारे सिख्षक आवतो होई त्यारे पोते दूसित मानस लई अने वर्गखंड मा साड़ा मा प्रविष्थो होए छे माटे ए अध्यापन प्रक्रिया मा सिक्षण मा जे सिक्षक नू स्थान चे ए सिक्षक नू स्थान ए गोण माने छे अने जयरे मुख्य स्थान ए अध्यतानू राखवानू कहे छे आगर जो ये तो एमा प्रकृतिवाद अनुसार बाड़क नुस्थान ए सिक्षन मा मुख्या छे रोसो नामत मुझब बाड़क ए साधू प्रकृति धरावे छे जे बाड़क छे ए साधू सज्जन प्रकृति धरावे छे माटे तेनो स्वाबविक विकास ए स्वतंत्र वातराण मत स्थाई शके छे एनने जो स्वतंत्र वातरों आपवामा आवे त्यारेज एनो स्वाबविक विकास थाई शके छे माटे तेवो सिक्षनी प्रक्रियामा सिक्षक नुँ स्थान एगवण मुख्ये राके छे अने जी बाड़क छे अध्यता छे एध्यता नुँ स्थान एगवण मुख्ये राके छे अने प्रकृति वादी यो ए सिक्षक माडे बोँसरसवाद करे छे सिक्षके ए नातक माने विद्यार्थियोंने रंगमंच त्यार करवानूँची त्यार करे कार्या? अध्यता ये करवानू छे, बाड़क ये करवानू छे, एल्ले जे रंग मंच होई, के मंच होई, एनो हीरो, एनो अभीनेता ये विद्यार्ती छे, शिक्षक नथी, आ जे अभीनेता ये कार्य करे छे, बाड़क ये कार्य करे छे, एनो निरिक्षन अया सिक्षक ये करवानू अगर जो ये तो प्रकृतिवादियो अने सिस्त तत्वग्नान ना दरेक इजमे दरेक वादे आपने सिस्त आपी छे अने आज सिस्त आपी छे तेमा प्रकृतिवादित पन सिस्त आपवामाथी पाची पानी करतो न थी एने एपन सरस्मजानी सिस्तनी वाद आपरां समक्ष करी छे एमा प्रकृति वादियों प्रकृतिक परिणामों द्वारा सिस्तनी सिद्धान तापयो छे प्रकृतिक चे परिणामों छे ए परिणामों द्वारा सिस्त लादवानी वाद अहिया आपने करी छे अने एमाटे र सिश्ट जाते जड़ावानी चहे, स्वतंतर ता पूर्वक जड़ावानी ची तेवी वात अपने प्रकृतिवादियों करे चे प्रकृतिवादियो ए बाड़क ने स्वतंतर वात रहन अपवानू कया चे सारेरिक औने बाहियो हस्तक्षेप थी औने दूर राखी औने सिक्षन आपवानी वाद करें छे करने के जो एने कोई बाहियो हस्तक्षेप आपवा मां आवे हो एने कोई सारेरिक सिक्षा करवा मां आवी तो ए जे सिख्षा छे एना मस्तिस्क मा कुठा स्वरूपे यसी जसे अने आज ए कुठा छे ए अचेतन मनमा कुठाओ रूप बनी जसे एले के बाड़क जे छे एनी परसनलिटी छे एनी व्यक्तित्वा जे छे ए डिसोर्डर थाई जसे एउ आपने प्रकृतिवादियों कहे एले बाड़क जे छे अध्यता जे छे ए अध्यता नूँ व्यक्तित्वा एक कुठीत न थाई जाए एक कुठाओनों भोग ना बने अने एनी परसनलिटी ए सोड़ी कड़ाई खिली उठे माटे एनी स्वाभाविक अनी स्वतंत्रवाग विकास थी सिक्षन लेवानी बात अया आपने प्रकृतिवादियों करे अगर जोई ये तो तेमा हर्बर्ट अने स्वेंसर सीस्त माटे सुक दुखनों सिद्धान्त आपने आपे हो छे एले हिडोनिस्टिक जे सिद्धान्त छे हिडोनिस्टिक जे थियरी छे ए आपवानू ए हर्बर्ट अने स्वेंसर ये क पुझा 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 पुझ एक शिक्षक के कोई अस्तक्षेप करवानी जरूर न थी प्रक्रुती चीश त्याने दन्रित करशे एवू आपने प्रकुती वादियों कहे छे। आ माटी स्पेंसरे एक उदाहरण आपियु छे, की जरे बाड़क ये जमीन ऊपर पडे छे त्यارे एंने पीडा थाई छे, अने आ पीडा एंने वारंवार थवानात कारणे एने खबर पड़ से की जमीन ऊपर पड़वा थी वाग से औने वागवाकार ना पीडा थासे, माट प्रकृति ना भाग रूपी ए ब्रूक्ष ने तोड़े एना फ़र्ड ने तोड़े एना जाड़ना पुष्प ने तोड़े एना पत्ता ने तोड़े तो ए तोड़वा मां क्यारे जे बाड़क छे ए जमीन उपर पड़ी जैसे औने बाड़क जमीन उपर पड़ी जैसे तो प्रकृतिवाद अने साड़ा प्रकृतिवाद यो ना मते ए जे साड़ानू वातरों छे ए लचीलू अने स्वतंत्र होऊ जुए एनू वातरों ए प्राकृतिक नियोमो अनुसार होऊ जुए आम प्रकृतिवाद यो पोते एमज कहे छे के साड़ानी कोज जरूर नथी करण के परंतु सामाजिक व्यवस्ता माटे साड़ा जरूरी छे एउ अहीया प्रकृतिवादियों कहे छे साड़ानू वातारण एप्राकृतिक हो जुए एउ अहीया आपने प्रकृतिवादियों कहे छे प्रकृतिवादियों कहे छे कि साड़ानू वातरण ये प्राकृतिक हो जुए एनू खुलू पटांगण हो जुए खुलू मैदान हो जुए त्या सुध हवा प्राप्त थवी जुए एकदम अक्सिजन मड़ी जो जुए बद्दाज अध्यताओने इवी विवस्ता थैली हो ट्या सुध हवा पूरतो सुर्य प्रकास हो एले सुर्य प्रकास नी विववस्ता हो एब त्या कोईपन प्रकार नू कठोर समयपत्रक टाइमBookल हो जुए नहीं अने त्या स्वसासन माटे जे निता छे ए निताने अनुगामी अने पुरोगामी बनवानों मौको मलवो जुए एवु पन अहिया आपने प्रकृतिवादियों कहे छे प्रकृतिवादियो ए लोक साही डबे सिक्षन नी व्यवस्ता नी वाद अनू गामी बनवानी अने पुरो गामी बनवानी वाद आपने सरस रिते करे छे प्रकृतिवादियो नी सिस्त अंगे नी अपने वाद करी त्यार बाद सिस्त मा प्रकृतिवादियो नी जे साड़ा नी अपने वाद करिया छे ए साड़ा मा अगड नी आपने वाद करिया छे तेमा प्रकृतिवादियो ए साड़ा मा केटला उदहरन आपने जोहिली ए समर हिल मा अवेली निल्सकूल आ एक साडानू उदहरन चे प्रकृतिवाद प्रमाने आ साडा कारिय करी रही चे पची टागोर नी विश्व भारती जे संस्ता चे तेपन आरिते कारिय करी रही चे त्यार बाद अमदावाद मा उस्पान पुरा मा अवेली श्री विद्यानग आपवामा आवे अिने शिक्षन ने अगत्यानी असे दिंदिर अपन LOLS. छीजनिये गूने ऐसे डिञेटान चैनितों से निरुपथ तिहार बाद एकांगी औने असंतोस जन्नक उद्यश्मा आपने जोई ये छे के प्रकृतिवाद बाड़क ने प्रकृतिना प्रागण में राखी ने त्यानों स्वाभावीक विकास करवानू कहे छे प्रकुरती वाद आपने यह उँ कहया छे के बाडक जीछे एड़िए ये बाडक ने प्रकुरती ना प्रागन में राखी और शिक्षन आप वानू छे विद्वानोंना मत मुझब जो बाड़क ने प्रकृती मां गोध मां ज राखवा मां आवे तो तेनो स्वाभाविक विकास तो थाई जाए छे पन तेनो सामाजिक विकास थाई सकतो नथी एले एनो सोशल डेवलोप्मेंट करवू होए एनो सोशलाइजेशन करवा माटे ए बाड़क ने समाज रुपी पन सिक्षन आपवो जो ये तो फक्त प्रकृती मां जो सिक्षन आपवा मां आवे तो एनो एकांग की विकास थाई जाए छे और संतोस जनक विकास थाई जाए तो एना माटे एने समाज मापन राखी ने सिक्षन आपनी बाद ए प्रकृतिवादियों करे छे स्वरी प्रकृतिवादियों नथी करता ए एनो दोस छे आम मानविय गुणों नविकास ए थाई शक्तों नथी एनो पहलो दोस छे त्यार बिजा दोसने आपने वाद करिये तेमा चे वर्तमान उप्योगितानू लक्षन प्रकृतिवाद ए वर्तमान सुखने प्राधानिया आपे चे एले वर्तमान जे सुख चे एज महत वनू चे एउ आपने प्रकृतिवाद कहे चे प्रकृतिवाद ए सिक्षन मा भविष्य औने परलोक नी तैयारी तथा आध्यात्मिक गुणे ने महत्वा आपतो ना थी परलोक नी जे तैयारी छे परलोक नो जे जीवन छे आध्यात्मिक गुणों जे छे एने महत्वा आपतो ना थी आध्यात्मिक गुणों जो बाड़क नामा खिलावनी थसेच तोज एनामा मानविये अने सामाजिक मुल्यों नो विकास थाई सक्षे माटे आध्यात्मिक गुणों पन एटलाच महत्वना चे जिटलू प्रकृती महत्वनी चे माटे वर्तमान उप्योगितानू जे लक्ष चे एनो दोस चे जीवन सिक्षन नो अन्तिम धे हो जुएस करण के जीवन मां सिक्षन नो कोई अन्तिम धे हो जुए आउ कोई अन्तिम धे आपवामां प्रकृती वाद ए निश्वड निवड़े चे अने त्या अंतिम लक्ष होए तोज बाड़क ए बोधिक कलात्मक अने आध्यात्मिक विकास करी शके अगर नी वाद अपरे करिये तो प्रकृतिवाद नो बिजो दोस छे पुस्तक नो विरोध प्रकृतिवादियो ए पुस्तकी आग्नान नो विरोध करे छे प्रकृतिवाद ए सिक्षण ए बाड़क ने क्रिया ओ अने जिवन Ooh अनुबवizon दवारा मिढवा उजिये यवव कहे छे अने एक पुस्तकी अग्नान नो विरोध करे छे एले अनू बहु द्वारा बाड़क केटलू सिक्षन मेडवी शके एपन एक एनो दोस छे पुस्तको जेमा संस्कृती अने सब्यतानो भंडार छे पुस्तको एक नानना भंडार छे अने जे सिक्षननो माध्यम छे तेने पुस्तकी अग्नान नो जे अनाधर नी वाद आपने करी छे त्यार बाद पाठ्यक्रम्मा विजनानिक विश्वने वधारे परतू महत्वा अपवामा आवियु छे विजनानिक विश्वने वधू परतू महत्वा आपवामा आपवाना करने जे मुल्यों जे छे सामाजिक प्राकृतिक परिणाम द्वारा अनुसासन पन एक दोस्ट छे एनी मरियादा छे करणके प्राकृतिक परिणाम द्वारा जिस्टिक्षन आपवामा आवे छे अनुसासन साध्वामा आवे छे जे अनुसासन छे ए बाड़क क्यारेक सामने भूल करे तो पन एनने बहुं मोटी सजा थाई जती होई छे अने एना माटे एक उदाहरन आपने जोई ये तो रमता बाड़क जो विजरीना ताडने अड़की जाए तो तेनों मृत्यूपन थाई शके छे पर आणे दण्ड वधारे मड़े ए पन अनुसासन स्तिस्त एपन एनो दोस चे एनी मरियादा छे त्यार बाड़क नुस थान पन अत्यारे वर्तमान युगमा सिक्षक नुँ महत्वन नुस्थान चे क्यांके लोकसाई युगमा सिक्षक ए गणुज अगतिता धरावे छे शिक्षक पासे थीक अध्यताओने गणू बदू सिखवानू छे एपन एनी मरियादा छे त्यार बाद आपने एना गुण विशे वाद करिये एना फाइदा हो विशे नी वाद करिये तो बाड केंदरीत सिक्षन प्रणाली छे तेना कारणे आधुनिक सिक्षन मां आपने प्रकृति वाद्यों आपयो छे प्रकृति वादे आपयो छे नवी आधोनिक सिक्षन पद्धतियो आपने प्रकृति वाद्यों आपी छे शिस्त माटे जे दमन करवामा आवे छे साड़ा कक्षाय जे बनाओ बनी राया छे ए अंगे नी वाद या सरस वाद गुण प्रकृति वादे सिक्षन ने वेग्नानिक और जेविक दरश्टी कौन आपे ओछे ले वेग्नानिक दरश्टी कौन थी सिक्षन आप पूजुए जेविक बायोलोजीकल व्यूब आपनिक बाद पना